हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक तो माय अन्मदर वीडियो तुम्हें किरन चोधरी और आपका स्वागे तर मेरे चैनल किरन चोधरी यूटुब कीडियेटर मैं तो आज में बनाने बले हूं पनीर बटर मसाला जिसके लिए मैंने यहां पर लेली हैं च्री टमाटर दो अनियन लस अध्रक की 3-4 प्रोकडव मैने लेलियां डेर 5-6 कलिये में मैंने लसं कि और यहां पर द्राइफृट स्वाओं ले लेलीऱह पीनिट्स, अलमेंट्सन गैश्यू और हरे मिट्स लेलियें थे 5 लंगष गैने लाड़ो हूं चुकि की है और दो लेलिया मैंने पर त्वीज तो अब में इसको बारीक चॉप कर लोंगी और अब चलते हैं नेक्स प्रोसेस के तरफ तो यहां मैंने कडाई ले रिया है जिसको मैंने गरम होने के लिए रख दिया है यहां मैंने दो चमज दाल दियां देशी घी के देख सकते हैं गी हमारा गरम हो चुका है अब मैं डाल सब्साटेट स्क्रीच के लिए अब मैं डाल दोंगे यहां पेस तरहां के दोंगी यू चमीän यहां कर लोंगी और एक जाएर यूज में के लिए तब करोंगी तो उसके लिए आप मेरी वीडियो को देखते रहें तो यहां मैंने डाल दिया है लसुन, अधरक, लाल मिर्च और प्याज, तो इसको मैं ब्राउन होने तक पकाऊंगी प्याज को तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसको मैंने पकने के लिए रख दिया है अमें दूसरी साइड मसाला त्यार कर लोंगी तो इसके लिए मैंने एक बॉल ले लिया है इसमें मैं डाल दूँगी बन फोट पी स्पून हल्दी पाउडर मैंने यहां ले लिया है य तो यहां मैने थे कि चतीन बड़े चमच ले ले लिए उसमें मैंने उसमी संप्थ मसाल्य को और दीFr चाहिंग nesak ले शक्रते हैं कम जाधा आप अपनी अनुशार ले सकते हैं ले यहां मैं आधा चमच और ड़ाध कर लोगी तो यहम네ला चमच आर्ड कर दिया है तो यह अं मैं इसमें डाल दोंगी 3-4 चुट चुट क्यूब मैंने बटर के काटे हैं वो इसमें मिक्स कर दोंगी बटर को मैं प्याज हमारा पक चुका है हम मैं इसमें एड कर दोंगी जो मैंने ड्राइफूस लिये रूपस को भी अच्छे से रोज करने के बाद इसमें में जाने के दालोंगी आदा चमच नमक ताकि हमारे जो प्याज टमाटर बुछे से गल जाएं नमक डालने से तो इसको अच्छे से मिक्स कर लोगी और यहां डाल दूगी एक शूखी लालमिच आप कश्मीरी देगी लालमिच कोई से भी ले जकते हैं तो यहां डाल दूगी एक गिलास पानी और इसको धक्या समय तो मैं इसको मिडियम फ्लेम पर दो से तीव मिलाट पकने दूंगी तो देख सकते हम हमा रहा विसमेरी टमाटर रहा मसाला दीथी द deport SNanneो में यहां इस्मेने मिक्स कर दूगी जो मैंने मसाला तियार कर रहा था दहीवाला तो इसको मैंने एड कर दिया है आप मैंस पच यहां पे और एक से दो मिनिट इसको मैं धकन बंद करके मीडियम फ्लेम पर इसको पकने दूँगी ताकि मसाले का फ्लेवर अच्छे से इसमें आ जाए तो देख सकते हैं आप बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा मसाला पके अब मैं गयास की फ्लेम को कर दूँगी ओफ और इसको रख दूँगी ठंडा होने के लिए तो यहां जो भी मैंने यहां पर खड़े crisis डाले उसको निकाल लूँगी मसाली डाले के पीषने सी ग्रेवी का जो क्लर और वह डाक हो जाता है तो मैंने हैं तो यह दूसरी मैंने ले लिया है गरम पानी गरम फानी में संगर तो इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब इसमें डाल दूँगी मैं पनीर पनीर के मैं उबनें पनीर के मैंने चुटा क्यूब यह थे देख सकते हैं तो इसको घरम-पानी मैं धाक कि रख दूँगी इसके जो सॉफ नेसा वो बनी रहे और इसे पनीर बहुत सॉप्ट हो जाता है बिल्कुल भी हाड में होता है यह बनाने पर तो इसको में रेस्ट के लिए रख दूँगी और दूसरे साथ में पकालूंगी ग्रेवी तो मैंने कडाई वॉश कर ली है वही वली तो अम मैंने यहां पर लगाना है बटर का चौक त बड़े चमाच मैंने बटर लिया था उसमें मैंने एड कर दिया था तेजवत्ता और यहां एक मीडियम साइज प्याज को मैंने बारीक छॉप कर लिया था जॉपर में तो इसको में हलका ब्रॉण होने तक पकाऊंगी तो प्याज हमारा पक्चुका है अब में इसमें बटर का पनीर बटर मसाला में तो आप ज़रू ट्राइ करें मेरी रेसिपी और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी तो यहां डाल दूंगी में आदा चमच नमक और इसको अच्छे से कर लोंगी एड मिक्स कर लोंगी यहां पर तो यह हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है मसाला अब मैं इसमें एड कर दूंगी जो ग्रेवी मैंने बनाई कि इसको छान लोंगी तो मैंने एक छनी ले लिए उसमें मैंने ग्रेवी को डाल दिया है देख सकते हैं आप आप मैं इसमें धीरे धीरे चमच चलाओंगी और ग् प्रतुर हुआ और मैं खाट है और कर ग्रेवी हमारी विल्कुल चन हीनै देख सकते हैं में अप तो इसम बहुत रहता है तेमाटर की चिलके आण बहुते हैं शोटने फर्शमें तो वह मेरे मुह में नहीं आते हैं उसके पीसिस तो बिल्कुल फाइन ग्रेवी यहां पर तियार हो चुकी है और अब मैंने यहां जो बटर का चौक लगाया था और ग्रेवी को अच्छे से पकने दूंगी तो यहां मैंने दो से तीन मिनिट पर ढखा लिया है तो देख सकते अब ग्रेवी बिल्कुल ड्रेडी हो चुकी है हमारी तो आप मैं इसमें मिक्स कर दूंगी पनीर तो पनीर को आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से यह बहुत स्पॉंजी देखने से स्पॉंजी लग रहा है तो यह खाने में भी इतना ही टेस्टी होगा यह तो यहां मैं पनीर डाल दोंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चानल को लाइक शेयर भी करें और जो न्यू फ्रेंड्स हैं मेरी वीडियो पर प्लीज मेरे चानल को सपोर्ट करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करें औ मुझे कमेंट करें अच्छे अच्छे और बताएं कि आपको मेरी रेसिपीस कैसी लगती हैं तो यहां पर बिल्कुल रेडी हो चुका है पनीर बटर मसाला हमारा तो देख सकते हैं आप कितने अच्छे से बन पके यह तियार हो चुका हैं अब मैं डाल दूंगी यहां पर कस्तूरी मिति है कस्तूरी आदा चमच ली है इसको मैंने करश्ट करके डाल दिया है मैंने हमें और निने को भी गर मसाला है कुछ भी नहीं डाले हैं बहुत ही सिंपल तरीकी से मैंने इसको बनाया है और जितना सिंपल यह बना है उटना ही टेस्टी ए खाने में है तो मैंने गार्निशिंग के लिए डाल दिया है मैंने हरा धनिया तो देख सकते हैं आप बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा पनीर अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें जिसे मेरी नेक्स वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आपका बहुत- वीडियो को इतना प्यार देने के लिए तो थैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियोज